भीड़ से भरा हुआ रेलवे स्टेशन, एक एक कदम रखने की जगह नहीं थी। उस रेलवे स्टेशन पर एक 24 साल का नौजवान कुछ ऐसी हरकतें कर रहा था कि हर किसी की निगाह उस पर पड़ती और वो उसको थोड़ी देर के लिए कौतूहलवश देखने लगते। ट्रेन आई, सब लोग ट्रेन पे चढ़े। वो 24 साल का नौजवान भी अपने पापा के साथ ट्रेन पे चढ़ा। अभी वो लोग ट्रेन पे बैठे ही थे कि अचानक वो नौजवान अपने पिता से खिड़की वाली सीट के लिए जिद करने लगा और फिर उनके पिता ने किसी और से कहकर उसको खिड़की वाली सीट दिलवाई और उसके बगल में बैठ गए और बोला, आप खुश? वो नौजवान बहुत खुश नजर आ रहा था। ट्रेन चली और जैसे ही ट्रेन चली, अचानक ट्रेन चलते ही उसकी आंखें खुली की खुली थी। वो लगातार अपने पापा को बार-बार झिझोड़ कर कह रहा था, पापा देखो पेड़ पीछे की तरफ जा रहा है, पापा देखो ये सारे बादल कहीं और जा रहे हैं, पापा देखो ये सब कुछ कितनी तेजी से भाग रहा है, दौड़ रहे हैं सब कुछ। ये हरकत ट्रेन में बैठे दूसरे लोग भी देख रहे थे और बार-बार उस बच्चे के बारे में तमाम तरीके की धारणाएं बना रहे थे। एक व्यक्ति से रुका नहीं गया, रहा नहीं गया, उसने थोड़ी देर बाद उसके पिता से कहा कि भाई साहब बुरा मत मानिएगा, आपका बेटा मानसिक रूप से कुछ दिक्कत में है, इस तरीके की हरकत कर रहा है, इसको कुछ किसी डॉक्टर से मुलाकात करवाइए, इसकी इलाज की व्यवस्था कराइए। पिता मुस्कुराए और पिता ने मुस्कुराकर कहा कि भाई साहब मैं डॉक्टर के पास से ही आ रहा हूं, आज मेरे बेटे को आंखें मिली हैं, मेरा बेटा जन्म से अंधा था और आज इसने पहली बार ट्रेन देखी है, ट्रेन में बैठा है और शायद इसी वजह से ये छोटे बच्चों की तरह उनकी उत्सुकता जैसी होती है, उस तरह से उत्सुक है और बार-बार ट्रेन के बाहर देखकर वैसे ही बातें करता है जैसे हम लोग के छोटे बच्चे करते थे। ये सुनकर सामने बैठे उस व्यक्ति का मुंह बंद हो गया और वो सोच में पड़ गया कि शायद काश मुझे इस आदमी के लिए, इस नौजवान के लिए कोई धारणा नहीं बनानी चाहिए थी। हम सबकी लाइफ में ऐसा होता है, कई बार हम लोग जो देखते हैं और जो दिखता है वैसे ही सोचने लगते हैं और वैसे ही किसी के प्रति धारणा बना लेते हैं, ना कि उसकी सच्चाई जानते हैं और ना ही उसके बारे में कुछ पता करने की कोशिश करते हैं। हम सबकी जिंदगी में कई बार ऐसे लोग टकराते हैं जिनको देखते ही हम कई धारणाएं अपने आप बना लेते हैं, उनके कपड़ों से, उनके जेस्चर से, उनके व्यवहार से, उनके हर उस तरीके से जो हमारे सामने हमारी आंखों से दिखती हैं। लेकिन अगर वाकई आपको उस व्यक्ति के बारे में जानना है तो उसके लिए प्लीज धारणा मत बनाइए, उस व्यक्ति को जानिए, उसके पीछे की हकीकत को जानिए। उसके बाद आप जो भी फैसला लेंगे उस व्यक्ति के प्रति, वो कभी भी आपको शर्मिंदगी का बायस नहीं होने देगा। अपनी जिंदगी को और खूबसूरत बनाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।